आज प्रतेग देशवासी से एक और समर्थन माँग रहा हूं यह हैं जनता कर्फ्यू जनता कर्फ्यू यानि जनता के लिए जनता द्वारा खुद पर लगाया गया कर्फ्यू इस रविवार याने दो दिन के बाद 22 मार्च को 22 मार्च रविवार को सुबह 7 बजे से रात 9 बजे तक सभी देशवास्यों को जनता कर्फ्यू का पालन करना है इस जनता कर्फ्यू के दर्म्यान कोई भी नागरीक गरों से बाहर न निकले न सडक पे जाएं न महले में या सोसाइटी में एकत्रे हो अपने घरों में ही रहे हाँ जो आवशक सेवाओं से जुड़े हुए हैं उनको तो जाना ही पड़ेगा उनका बहुत बड़ा दाई तो होता है लेकिन एक नागरीक के नाते न हम जाएं और हम देखने के लिए भी न जाएं सात्यों बाइस मार्च को हमारा ये प्रयास हमारे आत्मसायम देश हित्मे करतेवे पालन के संकल्प का एक मजबूत प्रतीख होगा 22 मार्च को जनता कर्फ्यू की सफलता इसके अनुपव हमें आने वाली चुनोत्यों के लिए भी तैयार करेंगे मैं देश की सभी राज्य सरकारों से भी आगरे करूँगा कि वो जनता कर्फ्यू का पालन कराने का नित्रुत्व करें हमारे देश में कई संगठन है NCC है NSS है कई वा संगठन है Civil Society है खेलकुत के संगठन है कई प्रकार के संगठन है धार्मिक संगठन है सामाजिक संगठन है सब कोई सबसे मैं अनुरोद करूँगा कि अभी से लेकर रविबार तक इस जनता कर्फ्यू का संदेश लोगों तक पहुंचाएं लोगों को जागरुक करें आप ये भी कर सकते हर दिन दस नए लोगों को फोन करके आप इस वैश्विक महामारी के समन्द में नागरिक को करने वाले काम जनता कर्फ्यू की बात उनको समझाएं उनको बताएं कर दो